हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे BOK vs DHA के बीच जो फाइनल मैच होने वाला है यहाँ पे Jharkhand T20 का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके स्मॉल लीग की टीम प्लस आपको ग्रैंड लीग की टिप्स, और अगर मैं आपको बताऊंगा तो इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है और क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे ही उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे, बट उससे पहले एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही, आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में आपको दिया हुआ है टेलीग्राम का। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। देखो फाइनल मैच है, पूरा टूर्नामेंट हो चुका है और अब बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है, कई ऐप्स में आपको यहाँ पे बहुत क्रेडिट का इशू आने वाला है और कई ऐप्स पे आपको नहीं आएगा। तो वो सारी बताऊंगा कि कौन से ऐप में कैसी टीम बनानी है। वेन्यू जो रहने वाला है वो सेम ग्राउंड ही रहेगा जिसमें अभी तक सारा पूरा टूर्नामेंट होते हुआ है, JSC international stadium complex Ranchi India. Investment बोलूँगा इस मैच में मीडियम ही रखना, ज़्यादा मत करना, क्योंकि मेरे लिए अकॉर्डिंग देखा जाए तो थोड़ा आपको क्रेडिट की वजह से इन्वेस्टमेंट, जिस ऐप में आपको क्रेडिट का इशू आ रहा है उस ऐप में इन्वेस्टमेंट को कम रखो या फिर ग्रैंड लीग पे ही फोकस रखो। और जिन ऐप्स में आपको क्रेडिट का इशू नहीं आ रहा है उन ऐप में आप इन्वेस्टमेंट मीडियम रख सकते हो, पर उसमें भी ज़्यादा मत करना, ठीक है, ध्यान रख के चलना। फॉर्मेट के बारे में बात करें, टी ट्वेंटी है, बीस ओवर का मैच। टीम कौन सी मुझे स्ट्रांग लग रही है, मुझे लगता है BOK की टीम स्ट्रांग रह सकती है इस मैच में। और वेदर रहेगा, थोड़ा बहुत बादल देखने को मिलेगा और थोड़े बहुत बारिश होने के चांस हो सकते हैं, थोड़ा बूंदाबांदी, ज़्यादा हैवी रेन के चांस नहीं है। एक्सपेक्टेड स्कोर 160 के आसपास आपको देखने को मिल सकता है। और ग्रैंड फिनाले मैच है, फाइनल मैच है। और अब बात की जाए तो BOK के बारे में, तो BOK की टीम ने सो फार टूर्नामेंट में अगर आप देखोगे तो कितने मैचेस खेल लिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह मैचेस खेले टीम ने, जिसमें से अगर आप देखोगे तो एक टीम ने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ मैच विन करे और दो मैच हारे हैं। ग्यारह में से नौ विन करे, दो हारे, तो उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है पूरे टूर्नामेंट में।
विकेट लॉस और विकेट टेकन जब इसको कंपेयर करोगे आप डीएचए की टीम से तब आपको इसकी इंपॉर्टेंस पता चलेगी। विकेट लॉस का मतलब है टीम ने टोटल 11 मैच में कितने विकेट्स खोए हैं, 5 और 4, 9 और 3, 12 और 16, 9, 25, 29, 30, 32, 42 और 48 और 3, इक्यावन, इक्यावन विकेट्स खोए हैं। और बॉलर्स ने इनके कितने विकेट लिए, 61। जितना कम विकेट्स खोगे उतना बढ़िया, जितने ज़्यादा बॉलर्स विकेट लेंगे उतना बढ़िया, तो इसी को ध्यान रख के चलना बस। बाकी बैटिंग ऑर्डर जो रहेगा, विशाल सिंह जो टीम का कैप्टन है ओपनिंग करते हैं आपको नजर आएगा, जो कि अच्छी फॉर्म में रहा इस सीजन। दो हाफ सेंचुरी इंक्लूड करी है, दो हाफ सेंचुरी स्कोर किए हैं, एक में सैंतालीस मारे हैं, एक में सैंतीस, एक में अट्ठाईस और पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर रहा है यहाँ पे। किसी मैच में दो ओवर तो किसी में दो ओवर, किसी में एक ओवर, किसी में चार ओवर, तो पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर रहा है और अच्छी फॉर्म में भी है। और जिस तरीके से देखा जाए तो कैप्टनसी के लिए एक बेस्ट पिक बन सकता है इस मैच में, जिस तरीके से बैटिंग और बॉलिंग कर रहा है और फॉर्म में भी है। बैटिंग बॉलिंग थोड़ी कम कर रहा है बट अच्छी अच्छी फॉर्म में है, तो कैप्टनसी का हम रोल दे सकते हैं, टीम का कैप्टन भी है। बाकी यहाँ पे है सत्या सेतु जो कि ओपनिंग करते हुए नजर आ रहा है और ये भी अच्छी फॉर्म है इस सीजन। ये तीन हाफ सेंचुरी स्कोर कर चुका है, सत्तर, तिरसठ और अस्सी रन की इनिंग्स। सेट होगा तो अच्छी इनिंग खेल सकता है, इसलिए वाइस कैप्टनसी चाहो तो कर सकते हो। बाकी आदित्य सिंह के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे इस सीजन आदित्य सिंह ने जो परफॉर्मेंस करी है वो ये है, चेकआउट कर सकते हो। दस, दस, सत्रह, सात, एक बार भी टीम ने टीम के लिए दस तीस से ऊपर स्कोर नहीं करा है, दस या पंद्रह के आसपास स्कोर करा है, इसलिए मैं थोड़ा इसमें प्रेफर नहीं कर रहा स्मॉलिंग में, प्लस बॉलिंग भी उतनी नहीं करता तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी यहाँ पे भानु आनंद के बारे में अगर बात की जाए तो भानु आनंद ने सोफा टूर्नामेंट में कोई बड़ी इनिंग नहीं खेली है कि देखोगे तो यहाँ पे जो हाईएस्ट स्कोर रहा है वो छत्तीस रहा है और उसके बाद एक बार भी तीस के ऊपर स्कोर नहीं करा सिर्फ एक मैच को छोड़ के। तो विकेट कीपर है, कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट दिखता है। और यहाँ पे आ, दूसरी बात की जाए तो यहाँ पे बीस, इक्कीस, पच्चीस के आसपास स्कोर कर सकता है विकेट कीपर, तो कैचिंग स्टंपिंग के पॉइंट दे सकता है, तो टीम में आप कंसीडर कर सकते हो भानु आनंद को। सचिन तिवारी के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे आ, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा क्योंकि बैटिंग ऑर्डर इनका थोड़ा चेंज हो जाता है, मिडिल ऑर्डर पे कभी कोई आता है कभी कोई आता है। वैसे सचिन तिवारी ने भी एक मैच में अच्छी इनिंग खेली, इसमें इकतालीस रन मारे हैं। बाकी वह प्रतीक भगत के बारे में ये परफॉर्मेंस रही है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इग्नोर करेंगे। विकास सिंह जिसने टूर्नामेंट स्टार्ट बहुत बढ़िया किया था, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, स्टार्टिंग के चार मैच में दस विकेट निकालते, उसके बाद लास्ट के पाँच मैचेस में सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाए। तो जिस तरीके से टूर्नामेंट स्टार्ट किया था उस तरीके से टूर्नामेंट एंड नहीं किया, बट होप करता है आज वाले मैच में अच्छी बॉलिंग करेगा और थोड़ी बहुत बैटिंग करना भी जानता है, तो टीम में आप ले सकते हो, ध्यान रख कर चलना विकास सिंह को। बाकी यहाँ पे अर्पित यादव के बारे में बात की तो अर्पित यादव ने पूरे टूर्नामेंट में देखोगे तो तीन चार पाँच छः सात आठ विकेट्स निकाले हैं, ऑलमोस्ट हर मैच में अपने चार ओवर कंप्लीट भी कर रहा है कई मैचेस में, तो ले सकते हो। बट यहाँ पे देखोगे तो आ, एक दो तीन चार पाँच छः सात नौ मैचेस में जस्ट आठ विकेट निकाले। अगर कोई और अच्छा बॉलर बॉलिंग कर रहा है बैटर तो उसको पिक कर सकते हो, otherwise Arpit Yadav is good also good option, तो उसके साथ भी जा सकते हो। बाकी यहाँ पे है पंकज यादव। पंकज यादव ने बहुत ब्रिलियंट बॉलिंग करी है यहाँ पे और टीम के लिए अभी तक देखोगे तो यहाँ पे चौदह विकेट्स निकाल चुका है, तो टीम से मिस मत करना है, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए बनने वाला है। बाकी यहाँ पे है सौरभ शेखर। सौरभ शेखर के बारे में अगर बात की जाए तो सौरभ शेखर ने भी कंटिन्यूसली विकेट निकाले हैं, दस विकेट सोफा टूर्नामेंट में टीम के लिए निकाल चुका है। चार ओवर एक्सपेक्टेड है पूरे डालेगा तो टीम में इंपॉर्टेंट बन जाता है। आर्यमन लाला स्टार्टिंग के मैच अच्छे नहीं रहते, चार मैच में एक भी विकेट नहीं निकालता, बट लास्ट के तीन मैच में पांच विकेट निकाले हैं और अपने चार ओवर कंप्लीट भी कर रहा है, तो ले सकते हो। बाकी डेथ ओवर्स में अगर बात की जाए तो यहाँ पे है सौरभ शेखर पंद्रह से बीस ओवर के बीच में, विकास सिंह, पंकज यादव और अर्पित यादव, ये चारों ही बॉलिंग कर रहे हैं। कोई भी डेथ ओवर से बॉलिंग कर रहा है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि यही करेगा, चारों में से कोई भी बॉलिंग करने आ सकता है। बाकी बेंच में जो प्लेयर्स में है मनीष तिवारी, जिसने दो मैच अच्छी परफॉर्मेंस की थी, चार ओवर दो विकेट, चार ओवर दो विकेट, यहाँ तीन ओवर में एक मैच में कोई विकेट नहीं मिला और बैटिंग से एक मैच में पंद्रह रन मारे। हर्षदेव गौतम की परफॉर्मेंस ये रही है, तीन मैच में दो विकेट निकाले। अनुज विद्यार्थी ने एक मैच में एक, एज ऑन आप चेकआउट कर सकते हो। अभी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो कहीं ना कहीं जो प्लेयर मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा वो बनेगा यहाँ पे विशाल सिंह, जो टीम का कैप्टन है, ध्यान रख के चलना। रीज़न क्या है, क्योंकि फॉर्म में बैटिंग का पार्ट टाइम बॉलिंग कर रहा है। सत्य सेतु, भानु आनंद को चाहो तो ले सकते हो, अदरवाइज ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि बल्ले से कोई बड़ी इनिंग आई नहीं है। विकास सिंह, अर्पित यादव, पंकज यादव और सौरभ शेखर, आर्यमन आनंद के, तो इनकी बॉलिंग थोड़ी अच्छी है, तो बॉलर्स में से आप एटलीस्ट तीन या चार बॉलर इनकी टीम से पिक करके जा सकते हो इस मैच में, क्योंकि मुझे इनकी टीम ने अच्छी परफॉर्मेंस करी है। और अभी ध्यान रखना जब कंपेयर करेंगे यहाँ पे इक्यावन विकेट खोए, इकसठ लिए, तो इसको हम डीएचए की टीम से कंपेयर करते हैं। डीएचए की टीम के बारे में बात करें, डीएचए की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में देखोगे तो कितने मैचेस खेले इन्होंने भी ग्यारह, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, जिसमें से इनकी टीम ने देखोगे तो पाँच मैचेस से छः मैचेस विन कर रहे हैं और चार मैच हारे हैं। और अगर देखा जाए पॉइंट्स टेबल पे जो है वो बीओके की टीम इनसे आगे रही है, तो कहीं ना कहीं थोड़ी इस टीम को फेवर भी कर सकते हो। विकेट लॉस्ट है इनके 59, उनके इक्यावन और इकसठ, ध्यान रख के चलना। विकेट लॉस मतलब इनके बैट्समैन ने कितने विकेट्स खोए हैं, आठ विकेट ज़्यादा खोए हैं बीओके की टीम से। तो इससे पता चलता है कि बीओके की टीम विकेट्स कम खो रही है, डीएचए की टीम विकेट ज़्यादा खो रही है, इसलिए बैटिंग जो है वो स्ट्रॉन्ग जो है वो बीओके की है। बॉलिंग में देखोगे तो बीओके की टीम ने विकेट्स ज़्यादा ली, इनकी टीम ने कम ली है, तो बैटिंग हो या बॉलिंग दोनों के मामले बीओके की टीम स्ट्रॉन्ग रहेगी यहाँ पे डीएचए की टीम से। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहने वाले हैं विशाल सिंह, बट ध्यान रखना है फाइनल मैच है, दोनों टीम ने अच्छा किया टूर्नामेंट में, तो कोई भी जीत सकता है कि फाइनल मैच का प्रेशर अलग होता है।
बाकी विशाल सिंह जो कैप्टन है टीम का, विशाल सिंह ने एक ही हाफ सेंचुरी स्कोर किया टूर्नामेंट में, चौंसठ मारे हैं, दो सॉरी दो हाफ सेंचुरी चौंसठ और इक्यावन, एक में चौवालीस एक में बत्तीस। तो टीम में ले सकते हो अगर आपका क्रेडिट का इशू नहीं आता, सेफ ऑप्शन आपके लिए बन जाएगा बैटिंग सेक्शन में। कभी कभार एक आधा ओवर बॉलिंग भी कर रहा है। प्रकाश मुंडा इनकी टीम के लिए कंसिस्टेंट परफॉर्म कर रहा है, छब्बीस चौबीस तीस तिरालीस तेईस बयालीस तेईस, तो बैटिंग सेक्शन में लेके जा सकते हो, कंसिस्टेंट रहा है पूरे टूर्नामेंट है प्रकाश मुंडा। बाकी अगर बात की यहाँ पे श्रेष्ठ सागर के बारे में, जो टीम का कैप्टन है, आ, वो सॉरी विकेट कीपर है, अच्छी बैटिंग करी है, 82 not out, 44, 37, 30, 33। तो श्रेष्ठ सागर लास्ट के पाँच मैच में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करके आ रहा है, प्लस विकेट कीपर है टीम का, तो कैचिंग स्टंपिंग का पॉइंट देंगे तो सेफ ऑप्शन टीम में बनने वाला है। बाकी विल्फ्रेड बैंक के बारे में अगर बात की जाए तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लास्ट सीजन भी अच्छा नहीं रहता, इस सीजन भी कोई बडिंग नहीं आई है और बैटिंग ऑर्डर भी कई बार काफ़ी नीचे आता है, इसलिए उतना सेफ नहीं है। बाकी कुमार अंकित भी लास्ट तीन मैच में चार मैच से अच्छे परफॉर्मेंस कर रहा है, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी है विवेकानंद तिवारी के बारे में अगर बात की है तो उनकी टीम का मेन बॉलर है और विकेट टेकर बॉलर है। अभी तक टूर्नामेंट में देखोगे तो यहाँ पे छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह विकेट्स निकाले हैं, तीन से चार ओवर पूरे करेगा एक्सपेक्टेड, तो वाइस कैप्टन से आप कंसीडर कर सकते हो और थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेता है। युवराज कुमार के बारे में अगर बात की जाए तो युवराज कुमार ने सोफा टूर्नामेंट में तेरह विकेट्स निकाले हैं, चार ओवर कंप्लीट करेगा, इंपॉर्टेंट बनेगा। बैटिंग से एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मत रखना, मैक्सिमम टू मैक्सिमम पाँच या दस रन मारेगा अगर बैटिंग आ भी जाती है तो। प्रतीक रंजन का जिस तरीके से टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ उस तरीके से नहीं रहा है, पाँच विकेट छः सात आठ, स्टार्टिंग के पाँच मैच में आठ विकेट निकाले थे, उसके बाद लास्ट छः मैच में सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाया। तो लास्ट छः मैच में कोई अच्छी परफॉर्मेंस रही नहीं है प्रतीक रंजन की, तो इसलिए कहीं ना कहीं आप ड्रॉप भी कर सकते हो क्योंकि परफॉर्मेंस लास्ट छः मैच में प्रतीक रंजन की नहीं है, but one of the best bowler team का, बट लास्ट छः मैच में बिल्कुल परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही है। शीत कुमार उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, स्टार्टिंग के दो ही मैच में विकेट ली, उसके बाद विकेट नहीं मिला है। रौनक कुमार को ट्राई कर सकते हो स्पेशल ग्रैंड लीग में, डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा और अभी तक टीम के लिए यहाँ पे आठ विकेट निकाल चुका है, तीन से चार ओवर डालेगा। अमित कुमार उतना इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर करेंगे अभी क्योंकि अमित कुमार ने तीन ही विकेट सोफार निकाले हैं। बाकी डेथ ओवर्स रहेगा पंद्रह से बीस ओवर के बीच आपके लिए विवेकानंद तिवारी, रंजन और यहाँ पे आर कुमार बॉलिंग करेगा रौनक कुमार। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैठे हैं आप चेकआउट कर सकते हो, ऐसा कोई प्लेयर इंपॉर्टेंट बनेगा नहीं यहाँ से फिलहाल। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो हमारे लिए कहीं ना कहीं विशाल, प्रकाश मुंडा, श्रेष्ठ सागर, विवेकानंद तिवारी, युवराज कुमार, रंजन को जीएल में ट्राई कर सकते हो, रौनक कुमार, इनको टीम में आप पिक कर सकते हो यहाँ पे डीएचए की टीम। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ और, और दूसरी जो टीम है वो मैं आपको फिलहाल ग्रैंड लीग की टीम इस वीडियो में नहीं दे रहा हूँ। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि लाइनअप आने के बाद मैं देखूंगा कि क्योंकि क्रेडिट का इशू आएगा कई ऐप्स में आपको, तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ग्रैंड लीग की दो टीम टेलीग्राम पे दूंगा, तो टेलीग्राम में ग्रैंड लीग की दो टीम ज्वाइन कर लेना और मैंने ग्रैंड लीग की दो टीम ज्वाइन कर लेना, उसको मैं ग्रैंड लीग की टीम दूंगा। बाकी स्मॉल लीग की टीम मैं ये दे रहा हूँ, फर्स्ट टीम जो है टीम वन वो उस ऐप की है जहाँ पर क्रेडिट का इशू नहीं आएगा, टीम टू वहाँ रहेगी जहाँ पर क्रेडिट का इशू आएगा। तो जहाँ क्रेडिट का इशू नहीं आएगा उसके अकॉर्डिंग पहले टीम बनाते हैं।
मैंने ये क्रिएट किया, यहाँ पे मैंने श्रेष्ठ सागर को लिया है, भानु आनंद को लिया है, ध्यान रख के चलना। या तो भानु आनंद की जगह यहाँ पे एक चेंज और कर सकते हो, प्रकाश मुंडा को पिक कर सकते हो, ये ध्यान रख के चल सकते हो। ये भानु आनंद का बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे हो रहा है, तो यहाँ पे श्रेष्ठ सागर के साथ जा रहा हूँ मैं, भानु आनंद को पिक कर सकते हो। बाकी भगत और इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी विशाल को लिया है, दोनों विशाल और विकास सिंह दोनों को लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है सेतु को, मुंडा को, मुंडा की जगह यहाँ पे भानु आनंद के साथ भी जा सकते हो, तो ये चेंज कर सकते हो। ग्रैंड लीग में आप यहाँ पे अगर बात की जाए तो अंकित कुमार को ट्राई कर सकते हो, जिसने परफॉर्मेंस अच्छी करी है लास्ट चार मैचेस से, तो ये जीएल पिक बन सकता है। Tiwari good option grand league के लिए, तो ये दो ऑप्शन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी मैंने तिवारी, विवेकानंद तिवारी को लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है वी सिंह को, या मैंने लिया है युवराज कुमार को। वी सिंह लास्ट के चार पाँच मैचों से अच्छी परफॉर्मेंस रही नहीं है, बट एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई हैं कि फाइनल मैच में कुछ अच्छा करके जाए। बाकी और कोई इतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं वाले ऑलराउंडर में। मैंने यहाँ पे लिया है पी यादव को, यहाँ पे भाई सिर्फ बैटिंग कर रहा है अब सो यहाँ पे आदित्य सिंह। बाकी यहाँ पे मैंने लिया है पंकज यादव को, यहाँ मैंने लिया है सौरभ शेखर को, और यहाँ पे मैंने लिया है लाला को। आप लाला की जगह यहाँ पे डेफिनेटली आप पिक कर सकते हो, यहाँ पे लाला की जगह अर्पित यादव को, या फिर रौनक कुमार को, या फिर लाला में से किसी एक के साथ जा सकते हो। मैं बीओके की टीम का थोड़ा फेवरेट मान के चल रहा हूँ, इसलिए मैं इनका थोड़ा ट्राई कर रहा हूँ। कैप्टन जो रहेगा मेरे अकॉर्डिंग इसमें देखा जाए तो विश वी सिंह रहेगा यहाँ पे, जो बीओके का विशाल सिंह जो ओपनर है और बॉलिंग भी कर रहा है। बाकी विवेकानंद तिवारी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन है, सत्या सेतु है, विशाल है, तो ये तीन आपके पास वाइस कैप्टनसी के अच्छे ऑप्शन है। थोड़ा डिफरेंट ग्रैंड लीग में जाना है तो आप यहाँ पे वी सिंह के साथ भी जा सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम तो नहीं बोलूँगा, ये टीम वो रहेगी जहाँ आपको क्रेडिट का इशू आएगा, वहाँ पे आपको डेफिनेटली एक बड़ा प्लेयर जरूर मिस करना पड़ेगा। अगर आपको आ, ऐसी कई ऐप में खेलते हो जहाँ आपको क्रेडिट का इशू आएगा, उसमें मैंने जो विशाल है उसको ड्रॉप करा है। रीज़न क्या है, क्रेडिट का इशू हाई आएगा, इसलिए वहाँ मैं आपको इसलिए बोल रहा हूँ ग्रैंड लीग ही खेलना, उसके अकॉर्डिंग मेरी टीम ये बन पाएगी, ठीक है। बाकी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की फाइनल जो टीम दूंगा मैं वो आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे दे दूंगा। थोड़ा इन्वेस्टमेंट फाइनल मैच है तो मैं बोलूँगा कि पूरा टूर्नामेंट निकल चुका है, सब प्लेयर की इन्फॉर्मेशन सबके पास है, तो इन्वेस्टमेंट को थोड़ा कम ही रखना, और खासकर से जिन ऐप्स में क्रेडिट का इशू है तो उसमें तो ग्रैंड लीग पे ही फोकस रखोगे तो बेटर रहेगा। तो मिलता है फाइनल का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। बाकी यूट्यूब चैनल पे मिलते हैं, और यूट्यूब चैनल का लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा। तो मिलता है फाइनल का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।